नमस्कार, आप देख रहे हैं Headlines Bihar और मैं हूं आपके साथ प्रियांक सौरभ। बिहार विधानसभा चुनाव होने में अब कुछ ही महीने शेष बचे हैं, करीब नौ महीने शेष हैं, लेकिन इसको लेकर तैयारियां जो है वह शुरू हो चुकी है। बिहार के तमाम राजनीतिक दल जो हैं जो हैं वो बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर तैयारी कर रहे हैं। इसी बीच एक बड़ी खबर आ रही है, राजद के तरफ से कहा जा रहा है कि राजद में कुछ बड़ा उलटफेर होने वाला है। राजद में क्या कुछ उलटफेर होगा ये तो आने वाले वक्त में पता चलेगा, लेकिन एक बड़ी खबर ये भी है कि शनिवार को विशेष बैठक बुलाई जा रही है। राजद के जो तमाम विधायक हैं उनके वो जो वो बैठक में शामिल होंगे और इस बैठक में तेजस्वी यादव जो है वह तमाम मुद्दों पर बातचीत करेंगे। कहा जा रहा है कि क्षेत्रों के विकास के लिए जो भी विधानसभा क्षेत्र हैं जहां पे उनके राजद विधायक हैं तो उनसे वो फीडबैक लेंगे कि आखिर आने वाले जो उन्होंने उनके विधान विधानसभा क्षेत्र में कितना विकास का काम हुआ है, क्या कुछ हुआ है, क्योंकि आने वाले विधानसभा चुनाव के दौरान ये सब चीज जो है वह काफी मायने रखता है। तो ऐसे में क्या कुछ काम किया है राजद विधायकों ने, इस बात की जानकारी लेना चाहते हैं तेजस्वी यादव। और यह बैठक जो है वह शनिवार को बुलाई गई है राबड़ी आवास पे। तो देखने वाली बात होगी कि राजद के इस खास बैठक में विधायकों के साथ होने वाले इस खास बैठक में क्या कुछ निकलकर सामने आता है, क्या कुछ सांगठनिक तरीके से बदलाव होने वाली है जो कहा जा रहा है लगातार, तो क्या कुछ होने वाला है, तमाम चीजों से हम आपको अपडेट करा रहे हैं। लेकिन यह एक बड़ी खबर है। आपको बता दें कि बीते कई दिनों से बिहार की जो विपक्ष में सबसे बड़ी पार्टी राजद है, उसमें कहीं ना कहीं एक अंतरकलह की स्थिति भी देखने को मिली है, जहां एक तरफ राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह है तो वहीं दूसरी तरफ राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवंश प्रसाद सिंह के बीच में तनातनी की स्थिति भी पैदा हुई थी। रघुवंश प्रसाद सिंह ने एक पत्र भी लिखा था लालू प्रसाद यादव को, जिसमें यह कहा गया था कि संगठनिक स्तर पर कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है। कई शिकायतें भी उन्होंने कही थी। उसके बाद पिछले दिनों उन्होंने लालू प्रसाद यादव से जाकर मुलाकात भी की थी, Rabri Devi ने भी मुलाकात की है, पिछले दिनों तेज प्रताप यादव ने भी मुलाकात की है। तो एक के बाद एक बड़े नेता लालू प्रसाद यादव से मिल रहे हैं। तो ये सब संकेत है कि आने वाले वक्त में राजद में कुछ बड़ा उलटफेर होने वाला है। और इसी बीच जो खबर आई है कि शनिवार को राजद में राजद के जो तमाम विधायक हैं उन सब के साथ तेजस्वी यादव बैठक करेंगे और फीडबैक लेंगे कि आखिर उन्होंने अब तक क्या कुछ किया है। आने वाले वक्त में तमाम चीजों से हम आपको अपडेट कर रहे हैं। राजद की बैठक के बाद क्या कुछ निकल कर आता है, इन चीजों से अपडेट पाने के लिए Headlines Bihar के साथ जुड़े रहें। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।